हेलो एवरीवन, तो चलिए बनाते हैं सिर्फ 10 मिनट में चॉकलेट फ्लेवर वाला केक, और वो भी बिना गैस जलाए। और ये बनाना बहुत easy है, बहुत आसान, और टेस्ट आपको सिर्फ बिल्कुल मार्केट के टेस्ट जैसा आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो केक बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें 10 से 12 ब्रेड की स्लाइस ले लेनी है और इसकी साइड को कट कर लेनी है इस तरह से। इसके जो ब्राउन है ना साइड में, उसको कट करके चारों तरफ से निकाल लेना है इस तरह से कुछ। और आप सोच रहे होंगे कि केक किस खुशी में बनाई जा रही है, तो वीडियो को पूरा देखिए, आपको पता चलेगा लास्ट में। तो इस सारे ब्रेड के किनारे को ऐसे कट करके रख लेंगे। ये देखिए इस तरह से कट कर लेंगे। ये जो ब्रेड की किनारी बची है ना, इसको आप फेंकिएगा बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि इसकी बहुत tasty नाश्ता बनता है और इसकी recipe मैं बहुत जल्दी अपलोड करूँगी, तो इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। तो अब इसके लिए बनाएंगे शुगर सीरम। तो इस, तो डालेंगे तीन बड़े चम्मच चीनी लेंगे इसके लिए, और इसमें पानी डालकर थोड़ा सा इसका घोल बना लेना है अच्छे से चीनी घुलने तक। अभी हम थोड़ी देर के लिए इसको साइड में रखेंगे। और यहाँ पे लिया है मैंने दस वाले दो ओरियो बिस्किट के पैकेट। आप चाहें तो बिस्किट का जो बड़ा वाला पैकेट आता है आप वो भी ले सकते हैं। अब ये सारे बिस्किट को निकाल करके एक प्लेट में रख लेंगे। और अब ये बिस्किट के अंदर जो क्रीम है ना, इसको भी हमें निकाल कर अलग रखना है। ये देखिए इस तरह से निकाल लेना है। तो इस तरह से हम सारे बिस्किट के क्रीम को निकाल कर अलग रख लेंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से साइड में रख लेंगे क्रीम। अब हम इन बिस्किट को क्या करेंगे ना, मिक्सी जार में पीसेंगे। तो तोड़ कर सब डाल देंगे मिक्सी जार में। अब इसमें दूध डाल देंगे एक चौथाई के आसपास, और ये उबाला हुआ दूध है, ठंडा करके लिए हैं। और ये पीस करके बिल्कुल चॉकलेट सीरम की तरह तैयार हो जाएगा। और इसको साइड में रखेंगे। और अब हम चलते हैं केक बनाने के प्रोसेस में। अब एक प्लेट लेंगे और इसमें ओरियो पेस्ट जो बना के रखा था उसको लगाएंगे बीच में अच्छे से। अब हम इसके ऊपर ब्रेड रखेंगे इस तरह से। देखिए तो इस तरह से हम एक लेयर में चार ब्रेड रख देंगे। अब इसके ऊपर शुगर सीरम लगाएंगे जो हमने बना कर रखा था। तो थोड़ा थोड़ा ही लगाना है, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है। बहुत ज़्यादा लगाएंगे तो फिर ब्रेड बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा और टूट जाएगा। अब इसके बाद से हम क्या करेंगे, जो बिस्किट का पेस्ट बना के हमने रखा था अब इसके ऊपर लगा देंगे इस तरह से। पूरे अच्छे से लगाना है एकदम। इसके ऊपर एक और लेयर बनाएंगे तो इसके ऊपर फिर चार ब्रेड रखेंगे और फिर से उस पर शुगर सीरम लगाना है। फिर से वही बिस्किट का पेस्ट लगाएंगे अच्छे से इसके ऊपर। अब हम तीसरे लेयर बनाएंगे तो फिर से चार ब्रेड रखेंगे इसके ऊपर और फिर से हम शुगर सीरम लगाएंगे। फिर वही चीज़ रिपीट करना है। बिस्किट का पेस्ट फिर से लगाएंगे इसके ऊपर। तो हमने इससे पहले जो दो लेयर बनाए थे उसमें बहुत कम लगाए थे। अब इसको हम पूरा इससे ढक देना है बहुत अच्छे से, मतलब इसको लगाना है ऊपर से चॉकलेट सीरम चारों तरफ से एकदम घुमा घुमा कर अच्छे से लगाना है। तो चारों तरफ से अच्छे से पूरे पेस्ट को लगाएंगे ताकि जितने अच्छे से पेस्ट लगेंगे ना, दिखने में भी अच्छे लगेंगे और खाने में भी। तो इसलिए पूरे अच्छे से लगा देना है एकदम चारों तरफ से।
तो पूरे अच्छे से कोटिंग कर देना है ब्रेड को और उसके रखेंगे साइड में पाँच मिनट के लिए। आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं पाँच मिनट के लिए, अच्छे से सेट हो जाएगा। यहाँ पे हमने जो ओरियो बिस्किट का क्रीम निकाला था ना, उसको हम इस तरह से लंबा करेंगे, इस तरह से रोल की तरह बनाएंगे और फिर एक रिंग की तरह बना लेंगे इस तरह से। देखिए कुछ इस तरह से बना लेना है। इसी तरह से हम चार से पाँच रिंग बना लेंगे क्रीम का। और अब यहाँ पे मैंने दो डेयरी मिल्क का पैकेट लिया है और इसको पैकेट को खोलेंगे और इस तरह से निकाल लेंगे इसका चॉकलेट। अब इसको इस तरह से कुछ कद्दूकस कर लेनी है। अगर आपके पास कोई दूसरा ग्रेटर है तो उससे भी आप इस तरह से ग्रेट कर सकते हैं ताकि बारीक सा इस तरह से उसका बुरादा निकल जाए बस। तो डेयरी मिल्क को कुछ इस तरह से बारीक कद्दूकस कर लिया है। अब हम केक को सजाएंगे इस तरह से लेकर, देखिए। तो डेयरी मिल्क का जो कद्दूकस के हमने रखा था ना, उसको हम इसके ऊपर से इस तरह से रख देंगे। और तो कद्दूकस किया हुआ पूरा डेयरी मिल्क इसके ऊपर रख देना है इस तरह से। और इसके बाद जो हमने क्रीम का रिंग बना के रखा था वो इसके ऊपर रख देंगे इस तरह से।
तो हमने क्या किया ना, जो टूटी फ्रूटी आती है इसके ऊपर हम रख लेंगे। ये पान मसाला में डाला जाता है, मीठा पान जो बनाया जाता है, तो इसके ऊपर रख देंगे। अगर आपके पास चेरी है तो चेरी रख दें, नहीं तो फिर कोई चॉकलेट रख दें, उससे भी बहुत अच्छे से सज जाता है केक। तो ब्रेड का चॉकलेट फ्लेवर का केक बनकर बिल्कुल तैयार है और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है chocolatecake. और इसे बनाने में बहुत कम समय लगा, सिर्फ और सिर्फ दस मिनट में बन करके तैयार। मतलब ये बनाना बहुत आसान है, इतना आसान है ना कि एक बच्चा भी बना लेगा। अब इसे मैं कट करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये बहुत tasty केक बना था, बहुत स्पंजी। ये देखिए, ये देखिए बहुत tasty बना था और ये बच्चे बड़े सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अब मैं आपको बता दूं कि ये केक किस खुशी में बना है। तो ये इसलिए बना है कि एक तो क्रिसमस मंथ चल रहा है, जो कि इस मंथ में केक उक तो बनता है, और मेरा एक वीडियो शॉर्ट वीडियो है बैगन का भरता, जो कि एक मिलियन से ऊपर चला गया है, उस खुशी में भी केक बना है। तो दो दो खुशियाँ हैं, इसलिए थैंक यू सो मच जो आपने इतना पसंद किया मेरे वीडियो को। तो अभी तक आपने वीडियो नहीं देखी है तो जाके जल्दी से देखिए वीडियो और अपना ढेर सारा सपोर्ट दीजिए और जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम लोग की एक लाख की फैमिली हो जाए। और मुझे लगता है कि आप लोग अगर सपोर्ट रहेगा तो बहुत जल्दी हम लोग एक लाख की फैमिली हो जाएगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.